हाँ बच्चों, अपने पास क्वेश्चन नंबर चार तक हो गया था, सेवन पॉइंट वन चल रही थी अपने। आज हम क्वेश्चन नंबर फाइव ले रहे हैं, अपनी बुक निकाल लीजिए वन सेवेंटी सेवन पेज नंबर पे, देखिए निकाल लिया ना। हाँ चलो देखो, इसमें क्वेश्चन नंबर पाँच में बोल रखा है कि किसी कक्षा में चार मित्र ए बी सी डी बिंदुओं पर बैठे हुए हैं। यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हो तो ये ग्राफ बना हुआ है, ठीक है ना, और यहाँ पे ए बी सी डी के चार बिंदु हैं, वहाँ पे चार मित्र बैठे हुए हैं। आकृति में बता रखा है सेवन पॉइंट फोर में, चंपा और चमेली कक्षा के अंदर जाती है और कुछ मिनट तक देखने के बाद चंपा अपनी फ्रेंड चमेली से पूछती है कि क्या तुम नहीं सोचती हो कि ए बी सी डी वर्ग है? जो ए बी सी डी है, अगर इन भुजाओं को, इन बिंदुओं को मिलाएं तो चार भुजाएं प्राप्त होगी, बंद आकृति होगी, तो ये वर्ग है क्या, ये पूछ रही है। चमेली इसमें इससे सहमत नहीं है। दूरी सूत्र का प्रयोग करके बताइए कि कौन सही है, चंपा सही है या चमेली सही है। चंपा तो ये कह रही है, पूछ रही है कि ए बी सी डी एक वर्ग है और चमेली कह रही है कि भाई ये वर्ग नहीं है। तो अपन को कैसे निकालना पड़ेगा, ये दूरी सूत्र काम में लेंगे कि भाई ए से बी तक की दूरी, बी से सी तक की दूरी, सी से डी तक की दूरी और डी से ए तक की दूरी। अपने पास अगर चारों दूरियां बराबर आती है तो बोल देंगे कि ये चारों बिंदुओं से बनी हुई आकृति एक वर्ग प्राप्त होगा। ठीक है ना बच्चों। अब यहाँ पे अपन को ए बी सी डी के निर्देशांक ज्ञात करने हैं। अब देखिए यहाँ पे ए पे खड़े हो जाते हैं, ए पे एक्स निर्देशांक कितना है, तीन आ रहा है, और वाई निर्देशांक कितना है, चार। तो अपन ने यहाँ पे लिख सकते हैं कि तीन कोमा चार, क्योंकि सबसे पहले एक्स निर्देशांक लिखा जाता है और फिर वाई निर्देशांक, ये तो पता है ना तुम्हें। चलिए तो तीन कोमा चार लिख दें। यहाँ पे ए में मैंने तीन कोमा चार लिख लिया है। डी में देखिए एक्स निर्देशांक कितना है, डी बिंदु से इधर नीचे आइए छः, और इधर देखिए तो एक आ रहा है, तो छः कोमा एक। सी बिंदु के बताइए, हाँ बोलिए, हाँ बिल्कुल वेरी गुड। यहाँ पे कितना आ रहा है एक्स निर्देशांक, एक्स की तरफ नीचे देखते हैं तो कितना आ रहा है नौ, और इधर देखते हैं तो अपने पास कितना आ रहा है चार, तो नौ कोमा चार। तो यहाँ पे अपने पास ये नौ कोमा चार लिख देंगे। बी बिंदु के देखिए, बी बिंदु पे खड़े हो जाइए, नीचे की तरफ देखिए कितना आ रहा है छः, और इधर देखिए वाई की तरफ तो सात। तो अपने पास इसका भुज तो है छः और कोटि क्या है सात। इसका मतलब एक्स का जो यहाँ बी बिंदु पे एक्स का मान है छः और वाई का मान कितना है सात, तो छः कोमा सात। तो ये अपने पास छः कोमा सात हो गया। अब अपन ने बंद आकृति बना ली है, इसके अपन जो ए बी सी डी नाम दे दे दिए हैं, दूरियां लिख देते हैं। तो ये ए से बी तक की दूरी को मैंने डी वन दे दिया है, ठीक है। आप अपनी मर्जी से कोई भी दूरी इसको D one, D two, D three, D four कुछ भी दे सकते हो, ठीक है। इसको मैंने डी टू नाम दिया, इसको मैंने डी थ्री नाम दिया और इसको डी फोर नाम दे दिया है, ठीक है। इसका मतलब हुआ ए और बी रेखाखंड है, ए से बी तक कोई चलेगा वो डी वन दूरी तय करेगा, बी से सी तक चलेगा वो डी टू, ये डी थ्री हो गया और ये डी फोर हो गया। अब अपन को वर्ग बताना है तो चारों भुजाएं अपन को, जो चारों भुजाओं की लंबाई है ना, जो D one, D two, D, D four, वो अपन को बराबर बतानी होगी। तो अपन बोल रहे हैं कि अगर ये ए बी सी डी वर्ग है तब आपके पास क्या होना चाहिए? डी वन बराबर डी टू बराबर डी थ्री बराबर डी फोर। अगर वर्ग नहीं है तो चारों भुजाओं से जो अपन ने यहाँ दूरियाँ निकालेंगे वो आपके पास अलग अलग आएगी, ठीक है ना। चलिए अब सबसे पहले डी वन निकाल लें। तो यहाँ पे अपन फर्स्ट नंबर लगा रहे हैं डी वन। डी वन कहाँ से कहाँ तक लिया अपन ने बच्चों? हाँ बोलिए, ए से बी तक। तो ये रेखाखंड है ना, ये वाला ए से बी तक, ये मैंने भुजा यहाँ पे बना दी है। ए बिंदु के निर्देशांक कितने हैं बच्चों? तीन कोमा चार। और बी बिंदु के कितने हैं? छः कोमा सात, ठीक है। अब अपने पास इसको ये एक्स वन और ये वाई वन दे दिया, यहाँ पे एक्स टू और वाई टू दे दिया, ठीक है ना। ये दूरी सूत्र कितनी बार अपने पास चार क्वेश्चन हो चुके हैं, तुम्हें समझ में आ गया होगा। पहले वाले क्वेश्चंस में भी अपन ने क्या किया था, तो यहाँ पे लिख लीजिए एक्स वन इक्वल्स टू क्या मिला? तीन, वाई वन इक्वल्स टू क्या है? चार, एक्स टू कितना है? छः, और वाई टू कितना है बच्चों? हाँ बोलो, सात, ठीक है ना। चलिए अब अपन दूरी सूत्र लगा देते हैं। तो D one equals to root में अपने पास क्या आएगा? Whole square plus whole square और बीच में क्या भरना है? माइनस। यहाँ पे x two, x one, y two और वाई वन, ठीक है ना बच्चों, आ रहा है ना समझ में? हाँ ये देखो, ये वाली प्रश्नावली बोर्ड के एग्ज़ाम के हिसाब से बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इस प्रश्नावली में से छः नंबर का हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बनता है, बड़ा क्वेश्चन बनता है और एक नंबर के क्वेश्चन में भी इसमें से पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अपने पास पूछ लिया क्या जाता है, पूछते ही हैं वैसे तो। ये ये समझ लो कि बोर्ड के हिसाब से अपन ने फोर्टीन एक्सरसाइज की थी, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़े नंबर का क्वेश्चन बनेगा छः नंबर का, और साथ ही प्रश्नावली भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको आप एक एक क्वेश्चन अच्छे से कीजिए, सात पॉइंट एक या सात पॉइंट दो में से हंड्रेड परसेंट इसमें से क्वेश्चन छः नंबर का बनता ही बनता है। चलिए अब अपने पास मान रख दे डी वन। चलिए डी वन का मान रख देते हैं अपन। जो दूरी सूत्र लगाया है इसमें अपन ने एक्स वन वाई वन के एक्स टू वाई टू के मान रख देते हैं। पहले तो एक्स टू एक्स वन, और अगर आप ये चीज़ नहीं लिखो तो पहले का इधर पहले से, तो छः माइनस तीन, दूसरे का दूसरे से, तो सात माइनस चार। और अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा तो जो सूत्र लिखा है इसमें से यहाँ से मान एक्स टू एक्स वन, ये वाई टू और ये वाई वन, ठीक है ना। चलिए अब अपन इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये रूट पूरा चलेगा। अब देखो छः में से तीन गया तो तीन का स्क्वायर लिख दूँ, प्लस सात में से चार गया तो तीन, तीन का स्क्वायर। अब अपने पास तीन का स्क्वायर क्या होगा? नौ, नौ मिलेगा ना, तो नौ प्लस नौ, नौ नौ कितने हो गए बच्चों? अठारह। और अठारह के अगर टुकड़े करें तो अपने पास क्या हो जाएगा? नौ दूनी अठारह। अब अपन इसमें क्यों लिखा? क्योंकि अपने को पूर्ण वर्ग संख्या चाहिए जो बाहर आ जाए, या अठारह के टुकड़े करो, नौ दूनी अठारह या तीन इंटू तीन इंटू दो हो जाएगा। तो तीन इंटू तीन से तो अपने पास तीन बाहर आ जाएगा और रूट टू अंदर ही बच जाएगा। इसका मतलब हुआ कि डी वन जो प्राप्त हो रहा है वो थ्री रूट टू प्राप्त हुआ है।
ठीक है ना बच्चों? इसको मैं समीकरण एक लगा देती हूँ। तुम्हें बोर्ड में भी इसी तरह से काम करना है, ठीक है ना? जो भी अपन को मान प्राप्त हुआ उसको बॉक्स में बंद करके इक्वेशन लगा दीजिए, ठीक है? अब अपन निकालना चाह रहे हैं डी टू। अब डी टू में बताओ बच्चों कौन सी भुजा ली थी अपन ने? हाँ ये बी सी ली थी, तो यहाँ पे बी सी लिख दो। फिर से नया काम शुरू हो गया। अब बी के निर्देशांक कितना है? छः कोमा सात, ये छः कोमा सात लगाया। सी के निर्देशांक कितना है? नौ कोमा चार, ये नौ कोमा चार लगा दिया। अब फिर वही X one Y one X two Y two, अब तो कर लोगे ना तुम, मैं आगे बढ़ूँ फटाफट। तो अपने पास अब निकालना चाह रहे हैं डी टू, तो D two equals to root लगा दूँ सीधा ही। मैं अब इस सूत्र नहीं लगा रही हूँ, आप लोग जब कॉपी में काम करेंगे तो ये मैंने डी वन निकाला, उसी तरह पूरा सिस्टमेटिक करना, मैं डायरेक्ट कर रही हूँ, ठीक है ना? कर लोगे ना आप तो? ये मत कहना मैडम आपने भी डायरेक्ट किया तो हमने भी कर लिया, ऐसे नहीं चलेगा। तुम लोग अब प्रैक्टिस करो क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाता है, इसलिए मैं डायरेक्ट ही लिखना चाह रही हूँ, ठीक है? अब देखो फर्स्ट में से इसका फर्स्ट इसमें से माइनस कर दो तो नौ माइनस छः, इसका फर्स्ट है चार, ये इसका सेकंड चार है, इसका अपने पास सेकंड क्या है, वाई वाई वन का मान है वो सात है। चलिए अब आगे कितना हो जाएगा, इसका मतलब हुआ X two minus X one, Y two minus Y one. वापस देखो ये एक्स टू फर्स्ट नंबर, इसका ये फर्स्ट नंबर एक्स वन, ये वाई टू सेकेंड नंबर, इसका भी वाई टू वाई वन हो गया, वो सेकंड नंबर हो गया, ठीक है ना। तो अपने पास नौ में से छः, नौ में से छः गया तो तीन, तीन का स्क्वायर, और यहाँ पे चार में से सात जा रहे हैं, माइनस के हो जाएगा, माइनस का तीन का स्क्वायर हो, इसका मतलब प्लस का तीन का स्क्वायर ही हुआ, क्योंकि अगर घात सम है तो उत्तर प्लस में ही आएगा। फिर से अपने पास डी टू जो चल रहा है वो अपने पास कितना हो गया, nine plus nine, nine plus nine कितना हो गया, नौ नौ अठारह, अठारह के टुकड़े करेंगे तो नौ इंटू दो हो गया, और नौ इंटू दो को अपन सॉल्व करते हैं तो थ्री रूट टू हो गया। इसका मतलब डी टू भी अपन को थ्री रूट टू ही प्राप्त हुआ है। ये अपन ने समीकरण नंबर दो लगा दी है, ठीक है ना, आ रहा है समझ में। चलिए अब अपन को क्या निकालना है, डी थ्री, डी थ्री निकालो बच्चों। डी थ्री में अपन ने कौन सा रेखाखंड लिया, किसको नाम दिया, सी डी को। तो यहाँ पे अपने पास सी डी खींच लेते हैं, ये सी और ये डी। सी के निर्देशांक कितने बच्चों, नौ कोमा चार, ये नौ कोमा चार। डी के कितने हैं, छः कोमा एक, ठीक है। फिर से वापस बताने की जरूरत नहीं है कि तुम्हें X one Y one X two Y two लेना है, दूरी सूत्र लगाना है, दूरी सूत्र में मान रखने पर, और फिर सारा ये काम होगा। डी थ्री अब मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ, तो यहाँ पे डी थ्री बराबर under root whole square plus whole square, अंदर क्या आएगा, माइनस। अब देखो X two minus X one, छः माइनस नौ, इसका पहला इसका पहला, फिर वन इसका दूसरा, इसके दूसरे नंबर पे क्या आ रहा है, चार, इसका मतलब Y two minus Y one, X two minus X one, ठीक है ना। चलिए अब अपन इसको आगे लिख देते हैं। तो डी थ्री मिला अपने पास, कितना मिला, छः में से नौ गया तो माइनस के तीन बचेंगे, ठीक है ना, बड़ी संख्या माइनस की है ना, तो माइनस का घात दो है, सम है, तो उत्तर प्लस में ही आने वाला है। प्लस यहाँ पे भी तीन बचा, माइनस की घात सम है, इसका मतलब उत्तर प्लस में आना है, आने वाला है, तो तीन का स्क्वायर, तो तीन थ्री का नौ प्लस नौ, नौ नौ अठारह कर दूँ सीधे ही, तो ये अठारह हो गया। फिर से अठारह को क्या लिखेंगे, नौ इंटू दो, तो नौ का तो तीन बाहर आ गया, अंडर रूट दो बच गया। इसका मतलब हुआ कि डी थ्री जो प्राप्त हुआ वो थ्री रूट टू इकाई ही प्राप्त हुआ है। इसको समीकरण नंबर तीन लगा दूँ बच्चों, क्योंकि एक दो तो आ चुकी है, ये तीन नंबर लगा देते हैं। चलिए अब आगे करते हैं, डी फोर निकाल लेते हैं। अब डी फोर अपन ने कौन सी दूरी दी बच्चों? हाँ देखिए इधर ये वाला है डी से ए तक की दूरी, तो ये डी से ए तक की दूरी निकाल लेते हैं अपन। ये डी लिखा मैंने और ये ए लिख दिया। हाँ बोलो डी के निर्देशांक कितने हैं? हाँ छः कोमा एक। और ए के निर्देशांक कितने हैं? हाँ देखो देखो अपनी कॉपी में तीन कोमा चार लिख दूँ, वेरी गुड। फिर X one Y one X two Y two, फिर से दूरी सूत्र लगाना है, फिर दूरी सूत्र में मान रखने पर ये काम कर लोगे ना तुम लोग। अब मैं डायरेक्ट ही डी फोर लिख रही हूँ। चलिए डी फोर में अपन क्या करेंगे, whole square plus whole square minus लगाएंगे बीच में। अब X two minus X one, तो तीन माइनस छः, चार माइनस एक, ठीक है ना। चलिए डी फोर है, देखो मन लगा के पढ़ोगे तो सब समझ में आएगा, और मन नहीं लगाओगे तो कुछ भी समझ में नहीं आने वाला। और बड़ी इजी प्रश्नावली है और पूरे में से पूरे नंबर दे के जाती है, तो आप इसको अच्छे से करोगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। और जो नए बच्चे जुड़े हैं अगर वो सब्सक्राइब कर देंगे तो मेरा जब भी नया वीडियो आएगा तो तुम्हें उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो तुम देख पाओगे, ठीक है ना। उसके कोई एक्स्ट्रा पैसे नहीं लग रहे हैं फ़ोन में कि भाई सब्सक्राइब करेंगे तो हमारे पैसे कटेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। चैनल के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ है ना, उसको दबा देना और नोटिफिकेशन में ऑल कर देना, ताकि जितने भी वीडियो आएंगे ना तो तुम फ़ोन खोलोगे ना तो या तो तुम्हारे उसमें यूट्यूब पे डायरेक्ट ही आ जाएगा, और या फिर है ना इसमें सब्सक्राइब वाले को दबाओगे तो एक डॉट आ जाएगा, तो उसको दबाने पर तुम्हें पता चल जाएगा कि भाई नया वीडियो कौन सा आया है, ठीक है ना। चलिए देखिए अब अपने पास तीन का स्क्वायर कर दूं, फिर से वही है, छः में से तीन गया तो तीन, माइनस का आएगा, सम है घात है तो प्लस में उत्तर आएगा। चार में से एक गया तो तीन, तीन का स्क्वायर, फिर से वही तीन का स्क्वायर, तीन तरीका नौ प्लस नौ, नौ नौ अठारह कर दूँ सीधे ही। अठारह के टुकड़े क्या करेंगे बच्चों, नौ इंटू दो, वेरी गुड, अब तो आ गया पकड़ में, तो थ्री रूट टू लिख दूँ इसको। चलिए अब अपने पास इसको डी फोर को लिख सकते हैं थ्री रूट टू इकाई, ठीक है ना। ये अपने पास समीकरण नंबर चार लगा देते हैं, क्योंकि एक दो तीन तीन तक तो हो गया, ये चौथे नंबर का। अब अपन देखते हैं कि समीकरण एक दो तीन व चार से क्या प्राप्त हुआ? डी वन बराबर डी टू बराबर डी थ्री बराबर डी फोर। इसका मतलब चारों दूरियां बराबर आ रही है, बराबर आ रही है तो ये क्या होगा? वर्ग की भुजाएं होगी, ठीक है ना, चारों दूरियां बराबर आ रही है। और एक काम और कर सकते हैं अपन, ए सी और बी डी भी ज्ञात कर सकते हैं। ये अपने पास विकर्ण होते हैं ना बच्चों, ए से सी तक की दूरी और बी से डी तक की दूरी, अगर ये विकर्ण भी बराबर होंगे तो ये हंड्रेड परसेंट वर्ग ही होगा। कौन? ए बी सी डी। तो हम बोल सकते हैं कि ये अपने पास जो ए बी सी डी बना है वो एक वर्ग है। इसका मतलब चंपा सही कह रही है क्या चमेली बच्चों? क्योंकि किसने कहा था वर्ग है? हाँ बोलो, चंपा चमेली से पूछती है, इसका मतलब चंपा सही है और चमेली इससे सहमत नहीं है, तो चंपा सही कह रही है। आंसर मिला लीजिए। हाँ आप ये बात ध्यान रखिएगा, मैथ्स में अगर आगे बढ़ना है तो आंसर मिलाते हुए आप अगले क्वेश्चन पे चलेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा कि अपने पास अपन ने किया है वो सही है या नहीं है। अब देखिए इसमें सेवन पॉइंट वन का पांचवा चंपा सही है। चंपा ही तो कह रही थी, चमेली तो मना कर रही थी भाई वर्ग नहीं है, और चंपा कह रही है कि भाई ये वर्ग ही है। इसका मतलब अपन बोल सकते हैं कि भाई चंपा जो कह रही है वो सही है। चलो वापस एक बार रिवाइज कर लेते हैं फटाफट। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच है, क्वेश्चन अपन ने पढ़ ही लिया है, ए बी सी डी अपन ने बना दिया, निर्देशांक मैंने लेना सिखाई दिया है। चलो D one D two D three D four दे दिया मैंने, है ना, भुजाओं की लंबाई जो अपने पास दूरी है ए से बी तक चले, बी से सी तक, सी से डी तक, डी से ए तक। चलो डी वन निकाला, डी टू निकाला, डी थ्री निकाला और डी फोर निकाला, चारों दूरियां निकाल ली है। ये दो नंबर पे निकाला, ये तीसरे नंबर पे डी थ्री और ये चौथे नंबर पे डी फोर निकाल लिया है, ठीक है ना। अभी अपने पास चारों दूरियां निकल चुकी है। यहाँ से अपन ने जो भी दूरी निकाली उसको समीकरण दे दिया है। अब हमने देखा कि D one D two D three D four चारों जो अपने पास दूरियां आ रही है वो समान आ रही है, अतः ये ए बी सी डी होगा वो वर्ग ही बनेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर मिलते हैं।